दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। बिहार में तेरह August से खुल जाएंगे सिनेमा हॉल, जानिए गाइडलाइन। जी हां, बिहार में सात August से शुरू अनलॉक के पांचवें चरण में सिनेमा घरों को खोलने का आदेश तो दे दिया गया, लेकिन वे अभी खुले नहीं है। संचालक कोरोना वायरस से बचाव के गाइडलाइन के साथ तेरह August से सिनेमा घर चालू करेंगे। इसी बीच कोई नई फिल्म रिलीज नहीं होने के कारण भी समस्या आई है। माना जा रहा है कि सिनेमा घर हिंदी में डब फिल्म कंजूरिंग के साथ खुलेंगे। बिहार में नीतीश सरकार कोरोना वायरस संक्रमण में आई उल्लेखनीय कमी के बाद राज्य को धीरे धीरे अनलॉक कर रही है। इसके तहत सात August से अनलॉक पाँच में कई छुट्टी दी गई है। सिनेमा घरों को भी पचास फीसदी सीटों के साथ खोलने की अनुमति दे दी गई है, जो कि राज्य में तेरह August से पूर्णतः खुल जाएगी। बड़ी खबर, पटना ने वैक्सीनेशन में देश में बनाया तीन रिकॉर्ड, सर्वाधिक टीकाकरण करने वाला पहला जिला। सात नगर निकाय में हंड्रेड प्रतिशत वैक्सीनेशन, एक दिन में एक लाख छत्तीस हजार पाँच सौ साठ लोगों ने लिया टीका। जी हां, पटना में रिकॉर्ड का टीका लग रहा है। जिले के सात नगर निकाय में हंड्रेड प्रतिशत वैक्सीनेशन हो गया है। इसके साथ ही जिला और शहर में भी वैक्सीनेशन के आंकड़ों ने देश में रिकॉर्ड बनाया है। एक दिन में एक लाख छत्तीस हजार पाँच सौ साठ वैक्सीनेशन ने पूरे देश में पटना का मान बढ़ाया है। पटना में कोरोना संक्रमण से बचाव को लेकर वैक्सीनेशन पर फोकस किया जा रहा है। पटना के लोग भी वैक्सीनेशन में आगे आ रहे हैं, जिससे रिकॉर्ड बनता जा रहा है। सबसे पहले रिकॉर्ड की बात करें तो पटना सर्वाधिक टीकाकरण करने वाला देश का पहला जिला बन गया है। वहीं दूसरे रिकॉर्ड की बात करें तो पटना जिला एक दिन में एक लाख से अधिक टीका लगाने वाले देश के पांच जिलों में शामिल हो गया है। और फिर तीसरे रिकॉर्ड की बात करें तो पटना जिले के सात नगर निकाय में हंड्रेड प्रतिशत वैक्सीनेशन हो गया है, जिसमें नगर परिषद मोकामा, बाढ़, बख्तियारपुर, फतुहा, खगौल, फुलवार शरीफ और दानापुर शामिल है। बड़ी खबर, बिहार के ज्यादातर जिलों के लिए अलर्ट, बारिश से अधिक वज्रपात का खतरा। जी हां, बिहार में मानसून अब अलग ही रंग दिखाएगा। राज्य के ज्यादातर जिलों में हल्की बारिश होने की उम्मीद पटना के मौसम विभाग केंद्र ने जाहिर की है। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी समेत पूरे प्रदेश में अगले तीन दिन हल्की बारिश होने के आसार है। साथ ही मौसम विज्ञानियों का कहना है कि मानसून के दौरान इस तरह का मौसम सामान्य बात है। राज्य में तीस सितम्बर तक मानसून की बारिश होती है। बड़ी खबर, पटना में गंगा ने धरा रौद्र रूप, सोन भी लाल निशान छूने के बेताब, दियारा में फैला पानी। जी हां, गंगा का उफान रोज तेज हो रहा है। बक्सर से कहलगांव तक यह नदी रविवार को पांच जगहों पर लाल निशान से ऊपर चली गई है। मनेर में सोन भी अब सीमा पार कर गया है। अच्छी बात यह है कि तीन दिन में हुई पुनपुन अपनी सीमा में चली गई है, लेकिन कोसी का जलस्तर एक बार फिर बढ़ा है और वह खगड़िया के साथ कटिहार में भी लाल निशान को पार कर गई है। राज्य में दूसरी नदियों का जलस्तर तेजी से घट रहा है। बिहार में प्रवेश करने के साथ गंगा पांच जगहों पर लाल निशान को पार कर गई है। बक्सर में रविवार को इसका जलस्तर तैंतीस सेंटीमीटर बढ़ा है और लाल निशान से ग्यारह सेंटीमीटर ऊपर चली गई है। पटना के गांधी घाट में यह तो लाल निशान से पचासी सेंटीमीटर ऊपर बहने लगी है। दीघा में भी कल छब्बीस सेंटीमीटर ऊपर चढ़कर लाल निशान से सत्ताईस सेंटीमीटर ऊपर बहने लगी है। इसके अलावा हाथीदह में बहत्तर सेंटीमीटर तो कहलगांव में इक्यावन सेंटीमीटर ऊपर बह रही है। अगली बड़ी खबर, गंगा, बूढ़ी गंडक और लोकायन नदी के उफनाने से पटना, नालंदा सहित इन जिलों में लोगों को सताने लगा है बाढ़ का डर। जी हां, राजधानी पटना में गंगा नदी उफान पर है। साथ ही राज्य के अधिकांश स्थलों पर गंगा सहित सात नदियां लाल निशान के पार बह रही है। इस कारण नदी के निचले इलाकों में जनजीवन प्रभावित हुआ है। पटना के अलावा समस्तीपुर, नालंदा और जहानाबाद जिले में बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है। I am D की आधिकारिक जानकारी के मुताबिक आगामी तीन से चार दिन तक लगभग समूचे बिहार में बारिश होगी। विशेष रूप से नौ अगस्त को मानसून उत्तर मध्य, उत्तर पश्चिम, उत्तर पूर्व और दक्षिण पूर्व बिहार के जिलों में मानसून खास तौर पर सक्रिय रहेगा। दस अगस्त से इसकी सक्रियता पूरे प्रदेश में होने की संभावना है। वहीं भारी बारिश को देखते हुए आपदा विभाग भी एक्टिव हो गया है। अगली बड़ी खबर, पंचायतों में सहायक की तैनाती शुरू। बिहार में पंद्रह अगस्त से गांव में ही बनेगा जातीय, आवासीय और आय प्रमाण पत्र। जी हां, बिहार में अब किसी को भी जाति, आय व निवास और अन्य प्रमाण पत्रों को बनाने के लिए अंचल जाकर लंबी लाइन लगने की आवश्यकता नहीं होगी। अब इसके लिए ऑनलाइन आवेदन के बाद उसको प्राप्त करने का कार्य पंचायत स्तर पर ही पूरा हो जाएगा। पंचायती राज विभाग के हालिया आदेश में आगामी पंद्रह अगस्त तक इससे संबंधित आर टी पी एस अर्थात right to public services counter की सुविधा पंचायत स्तर पर ही प्रभावी हो जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में बी एड प्रवेश परीक्षा तेरह अगस्त को, राज्यपाल ने दिए कई जरूरी निर्देश। बिहार में कोरोना की दूसरी लहर थमते ही बी एड प्रवेश परीक्षा की तिथि तय हो गई है। तेरह अगस्त को दो सौ छिहत्तर केंद्रों पर होने वाली बी एड प्रवेश परीक्षा की तैयारी तेज हो गई है। राज्यपाल एवं कुलाधिपति फागू चौहान ने शनिवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से तैयारियों की समीक्षा की और कई आवश्यक निर्देश भी दिए हैं। बताया गया कि परीक्षा में कुल एक लाख छत्तीस हजार सात सौ बहत्तर परीक्षार्थी शामिल होंगे। बैठक के दौरान राज्यपाल ने आदेश दिया है कि बी एड प्रवेश परीक्षा को स्वच्छ एवं कदाचार मुक्त कराए। परीक्षा आयोजन के दौरान कोरोना प्रोटोकॉल का सख्ती से पालन होना चाहिए। बड़ी खबर, पी एम किसान स्कीम के तहत नौ अगस्त यानी आज दो करोड़ छत्तीस लाख किसानों को मिलेंगे चार हजार सात सौ बीस करोड़ रुपए। जी हां, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत नौ अगस्त यानी आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रदेश के दो करोड़ छत्तीस लाख किसानों को चार हजार सात सौ बीस करोड़ रुपए सीधे उनके खाते में ट्रांसफर करेंगे। आपको बता दें कि अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर माह की धनराशि प्रति किसान को दो हजार रुपये भेजी जाएगी। केंद्र सरकार की ओर से संचालित प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में लगभग अठारह लाख किसानों को बत्तीस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए जाएंगे। इसमें वह किसान भी शामिल है जिन्हें एक बार से लेकर आठ बार तक धनराशि दी गई है। इसी तरह प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से दो करोड़ से अधिक किसान जुड़े हैं और इस योजना से पच्चीस लाख साठ हजार से अधिक किसानों को बाईस सौ आठ करोड़ रुपए की क्षतिपूर्ति दी गई है। खबर बिहार के लिए अच्छी खबर, अब फोन पर ले सकेंगे अस्पताल जैसी ओ पी डी सेवा, ऐसे मिलेगी सुविधा। जी हां, कोविड के दौरान ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले मरीजों को डॉक्टरी सलाह देने के लिए स्वास्थ्य विभाग द्वारा प्रारंभ की गई इस संजीवनी योजना अब शहरी क्षेत्र में लोगों के फोन पर भी मौजूद रहेगी। स्वास्थ्य विभाग शहरी क्षेत्र में मोबाइल पर अस्पतालों की तरह ओ पी डी सेवा शुरू करने जा रहा है। सितम्बर तक यह काम प्राथमिकता के आधार पर होगा। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने रविवार को बताया कि इस संजीवनी प्लेटफॉर्म काफी कारगर साबित हो रहा है। कोविड के दौरान ग्रामीण क्षेत्रों में जब डॉक्टरी सलाह लेने में मरीजों को दिक्कत हो रही थी, उस वक्त विभाग ने यह सेवा शुरू की थी। आपको बता दें कि अब स्वास्थ्य विभाग इस सेवा से विशेषज्ञ डॉक्टर को जोड़ रहा है। इसके साथ ही शहरी क्षेत्र में भी इस संजीवनी सेवा लोगों के मोबाइल पर देने का काम हो रहा है। मोबाइल पर सेवा प्रारंभ होने के बाद मरीज मोबाइल पर ऐप के जरिए अस्पताल की तरह ओ पी डी सेवा का लाभ ले सकेंगे। योजना को विस्तार देने पर करीब करीब सभी काम हो चुके हैं। सितम्बर महीने से शहरी क्षेत्र में इस संजीवनी ओ पी डी सेवा लोगों के मोबाइल पर प्रारंभ हो जाने की संभावना है। अगली बड़ी खबर, बिहार में सब्जी उपजाने वाले किसानों को नहीं होगी पूंजी की कमी, बीस जिलों में शुरू होने जा रही है योजना। जी हां, बिहार के सब्जी उत्पादकों के लिए अच्छी खबर है। राज्य सरकार द्वारा प्रखंड स्तरीय प्राथमिक सब्जी उत्पादक सहयोग समितियों से संबद्ध किसानों को सहकारी बैंक के माध्यम से ऋण सुविधा मुहैया कराई जाएगी। इसके लिए सहकारिता विभाग की ओर से डेढ़ लाख सब्जी उत्पादकों को किसान क्रेडिट कार्ड दिया जाएगा। इससे सब्जी किसानों की पूंजी की समस्या दूर होगी। इस काम में राज्य के सहकारी बैंक मदद करेंगे। विभाग के एक उच्च पदस्थ अधिकारी ने बताया कि राज्य के सब्जी उत्पादकों को ऋण सुविधा देकर प्रोत्साहन एवं बढ़ावा देने का प्रयास किया जा रहा है। पहले चरण में पच्चीस हजार सब्जी उत्पादकों को किसान क्रेडिट कार्ड देने की प्रक्रिया चल रही है। वहीं आपको बता दें कि पहले चरण में राज्य के बीस जिलों को शामिल किया गया है, जिसमें भोजपुर, बक्सर, छपरा, गोपालगंज एवं सिवान, पटना, नालंदा, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, मुजफ्फरपुर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, शिवहर, सीतामढ़ी, दरभंगा, मधुबनी, सहरसा, मधेपुरा, सुपौल जिले में गठित प्राथमिक सब्जी उत्पादकों को सहयोग समितियों से जुड़े पच्चीस हजार किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड मुहैया कराया जाएगा। पर बिहार में लापरवाही से वाहन चलाने वाले ध्यान दे, बिना इंश्योरेंस के दुर्घटना होने पर जब्त व नीलाम होगी गाड़ी। जी हां, बिना थर्ड पार्टी इंश्योरेंस के वाहन चलाने पर जुर्माना तो लगेगा ही, साथ ही दुर्घटना होने पर पुलिस प्रशासन गाड़ी जब्त करके नीलामी की प्रक्रिया भी अपनाएगा। वाहन को तब तक नहीं छोड़ा जाएगा जब तक कि न्यायाधिकरण के निर्णय के अनुरूप मुआवजा नहीं मिल जाता है। इस संबंध में बिहार मोटर गाड़ी नियमावली उन्नीस सौ बानवे और बिहार मोटर वाहन दुर्घटना दावा न्यायाधिकरण नियमावली उन्नीस सौ इकसठ में वांछित संशोधन किया गया है। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने बताया कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा वाहन से दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति को मुआवजा भुगतान के निर्देश के बाद राज्य सरकार द्वारा इस दिशा में कार्रवाई की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पूरे बिहार में यह व्यवस्था पंद्रह सितंबर से पूरी तरह से लागू हो जाएगी। बड़ी खबर, बिहार में अब बी डी ओ और डी डी सी से छीनने जा रहा है पावर, सभी जिलों में तैनात होंगे नए पदाधिकारी। जी हां, बिहार सरकार सभी जिलों में तैनात डी डी सी यानी कि उप विकास आयुक्त और बी डी ओ का पावर छीनने जा रही है। पंचायती राज विभाग को पंचायत राज अधिनियम में संशोधन के गजट प्रकाशन का इंतजार है। जैसे राजपत्र का प्रकाशन होगा, इन दोनों अधिकारियों का पावर छिन जाएगा और सरकार सभी जिलों में नए पदाधिकारियों की तैनाती करेगी। दरअसल बिहार सरकार जिला परिषद से डी डी सी और पंचायती समिति से बी डी ओ को बेदखल करने जा रही है। उप विकास आयुक्त की जगह बिहार के सभी जिला परिषदों में जिला परिषदों में नए मुख्य कार्यपालक पदाधिकारियों की तैनाती होगी, जबकि पंचायती समिति के कार्यपालक पदाधिकारी की जिम्मेदारी अब बी डी ओ से छीनकर वहां के पंचायती राज पदाधिकारी को दे दी जाएगी। खबर, सड़क दुर्घटना में मुआवजे को लेकर पुराना पेच खत्म, अब एक व्यक्ति की मौत पर भी सरकार देगी पाँच लाख रुपए। जी हां, बिहार में सड़क दुर्घटना में होने वाली मौत को लेकर मुआवजा नीति में नीतीश सरकार ने बड़ा बदलाव किया है। नीतीश कैबिनेट की बैठक में जो एजेंडे पास किए गए हैं उनमें सड़क दुर्घटना में हुई मौत के मामलों में मृतक के आश्रितों को मुआवजा देने की नीति में बदलाव किया गया है। अब एक व्यक्ति की मौत भी अगर सड़क दुर्घटना में होती है तो उसके आश्रितों को सरकार पाँच लाख रुपए मुआवजा देगी। पहले एक व्यक्ति की मौत पर मुआवजे को लेकर पेंच फंस जाता था। बड़ी खबर, दस अगस्त से फिर से चलने लगेगी ये पैसेंजर ट्रेनें, देखिए लिस्ट। जी हां, यात्रियों की सुविधा को देखते हुए पूर्व मध्य रेलवे ने पैसेंजर स्पेशल ट्रेन का परिचालन फिर से बहाल किया है। दस अगस्त यानी मंगलवार से नेताजी सुभाष चंद्र बोस गोमो जंक्शन और डेहरी ऑन सोन के मध्य पैसेंजर स्पेशल ट्रेन का परिचालन प्रारंभ किया जा रहा है। इन ट्रेनों का परिचालन अगले आदेश तक जारी रहेगा। बड़ी खबर, राज्य में ड्राइवरों के लिए तय होगा गाड़ी चलाने का समय, केंद्र ने बिहार सरकार को भेजे पत्र में कही ये बात। जी हां, सड़क हादसों में कमी लाने के लिए व्यावसायिक वाहनों की निगरानी बढ़ेगी। व्यावसायिक वाहन चलाने वाले ड्राइवर के काम के घंटे भी तय किए जाएंगे। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने इस बाबत बिहार समेत अन्य राज्यों को पत्र लिखकर ड्राइवरों के काम के घंटे तय करने का निर्देश दिया है। दरअसल समीक्षा के क्रम में पाया गया कि अधिक संख्या हादसों में सार्वजनिक वाहन शामिल होते हैं। इनमें लंबी दूरी तय करने वाले ट्रक, बस आदि की संख्या सबसे अधिक है। अंतर्राज्यीय परिवहन सेवा में ड्राइवरों को लगातार कई कई घंटे वाहन चलाना पड़ता है। थकावट से दुर्घटना की आशंका बढ़ जाती है। अभी तक सार्वजनिक वाहनों के ड्राइवरों के लिए गाड़ी चलाने का निश्चित समय तय नहीं है। ऐसे में केंद्र ने राज्यों को सार्वजनिक वाहनों के ड्राइवरों के गाड़ी चलाने का घंटा तय करने का निर्देश दिया है।
बड़े आज के लिए आपका सवाल बताएं कि सभी पंद्रह मुख्य खबरों में सबसे अच्छी खबर आपको कौन सी लगी है, आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।